गाइस, कैसे हैं आप सब? गाइस, आज हम बात करेंगे पीरियड के बारे में। पीरियड क्या होता है, क्यों आता है और पीरियड कब आता है और इससे जुड़े कुछ सवालों के बारे में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले बताते हैं पीरियड क्या होता है। पीरियड को हिंदी में मासिक धर्म भी कहते हैं। एक एज के बाद बॉडी में जो हार्मोन होते हैं उनमें बदलाव होते हैं। हार्मोन के बदलाव के चलते लड़कियों को पीरियड आना शुरू होते हैं। पीरियड के टाइम लड़कियों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, लेकिन दुर्भाग्यवश इस टॉपिक पर आज भी खुलकर बात नहीं की जाती है। लेकिन हम तो करेंगे इस टॉपिक पे बात, क्योंकि जानकारी के अभाव में आज भी लड़कियों और महिलाओं को पीरियड यानी मासिक धर्म के टाइम होने वाली समस्या और भी अधिक बढ़ जाती है। चलिए बताते हैं पीरियड क्या है। लड़के और लड़कियां जब यंग एज में पहुंचते हैं तो उनके शरीर में काफ़ी सारे बदलाव होते हैं, जैसे कि लड़कों के टेस्टिस में स्पर्म बनना शुरू हो जाते हैं और लड़कियों की ब्रेस्ट में बदलाव होने लगते हैं। इसी यंग एज में लड़कियों में शुरू होता है पीरियड यानी मासिक धर्म, जिसमें लड़कियां और महिलाओं को कुछ दिनों के लिए कुछ दिनों तक प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग होती है। वैसे तो पीरियड की शुरुआत आठ से तेरह साल की एज में हो सकता है या फिर तेरह से पंद्रह साल की उम्र में लड़कियों को पीरियड आना शुरू हो जाता है। और अगर इस इससे ज़्यादा किसी को टाइम लगे तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। चलिए अब आगे आपको बताते हैं पीरियड क्यों होते हैं। यंग एज में एंटर करने के बाद लड़कियों के शरीर में काफ़ी सारे बदलाव होते हैं, जिसके साथ ये पीरियड का सिलसिला शुरू होता है। इस हार्मोनल बदलाव की वजह से औरत का अंडाशय अंडे बनाने बनाना शुरू कर देता है। औरत के गर्भाशय में हर महीने एक तरल बनता है जो कि खून और म्यूकस से बना होता है। और जब पुरुष का स्पर्म और औरत के ये तरल मिलते हैं तो भ्रूण बनता है, लेकिन जब पुरुष का स्पर्म नहीं मिलता है तब ये परत औरत के प्राइवेट पार्ट यानी योनि योनि से बाहर निकल निकल आती है, जो खून और म्यूकस के साथ लेकर आती है।
इसी, इसकी वजह से औरत को ब्लीडिंग होती है। आपको पता ही होगा इस ब्लीडिंग को मासिक धर्म, पीरियड, माहवारी के नाम से जाना जाता है। अब आपको बताते हैं पीरियड कब आता है। हर औरत को हर महीने पीरियड आता है। एक पीरियड से दूसरे महीने के पीरियड में 28 दिन का गैप होता है, यानी अंतराल होता है। ये 28 दिन का गैप अगर एक हफ्ते कम या ज़्यादा हो तो ये नॉर्मल होता है, यानी कई बार पीरियड की टाइमिंग चार पाँच दिन, हफ्ते दिन आगे पीछे हो सकती है, तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। अब आपको बताते हैं पीरियड के लक्षणों के बारे में। पीरियड के दौरान बहुत सारे हार्मोनल चेंजेज होते हैं एक महिला की बॉडी में। इसके बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, जिनमें से कुछ सिम्टम हम आपको बता रहे हैं। पीरियड आने से पहले सूजन, ब्रेस्ट में दर्द, चिड़चिड़ापन, रोना आना, सिर दर्द, पेट दर्द, वज़न बढ़ना, ज़्यादा खाना खाना, मुहासे, पीरियड के और भी ज़्यादा लक्षण हो सकते हैं जो हर औरत के हिसाब से कम या ज़्यादा हो सकते हैं। इसलिए लड़कियां हो या महिला, पीरियड आने से पहले आपको ऐसे सिम्टम दिखे तो आप परेशान ना हो। और आप आपको ये भी बता दें कि कुछ महिलाओं में किसी भी तरह के कोई सिम्टम पता नहीं चलते, तो जिन औरत जिन औरतों को कोई सिम्टम यानी लक्षण पता नहीं चलते वो घबराए नहीं, ये नेचुरल है। जैसे जैसे पीरियड का दिन बीतता जाएगा ये सारे सिम्टम भी ख़त्म होते जाएंगे। नेक्स्ट हम आपको बताने जा रहे हैं पीरियड आने पर क्या करें क्या ना करें। पीरियड आने पर आप खुद को बिल्कुल फिट महसूस कर रही हैं तो आप घर का सारा काम कर सकती हैं और आप ऑफिस में काम करती हैं तो ऑफिस का भी काम कर सकती हैं, क्योंकि पीरियड के दौरान कमजोरी, थकान, चक्कर आना, पेट दर्द और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती हैं औरत को। इसलिए अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आराम करें और जितना आपसे काम हो सके उतना ही करें। पीरियड के दौरान आपका जो मन करे वो खा सकती हैं, क्योंकि ऐसा करने से सुकून मिलता है। पीरियड के दौरान जो आपका दिल करेगा आप वो काम करेंगी तो इससे पीरियड में बहुत सारी बहुत ज़्यादा हद तक कुछ परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं और आपको अंदर से अच्छा लगता है। ये जो ऑप्शन है यानी क्वेश्चन है ये बहुत ही सेंसिटिव है और बहुत ज़्यादा लोगों को इस पर डाउट रहता है कि ये, तो चलिए बताते हैं पीरियड के दौरान सेक्स करना सही है या नहीं। अगर आप ऐसा सोच रही हैं कि पीरियड के दौरान सेक्स करने से प्रेगनेंसी नहीं होगी तो आप बिल्कुल गलत सोच रही हैं।
क्योंकि पीरियड के दौरान प्रेगनेंसी का खतरा रहता है। इसके अलावा पीरियड के दौरान सेक्स करने से कई तरह के इन्फेक्शन हो सकते हैं, इसीलिए पीरियड के दौरान सेक्स करने से दूरी बनाए रखें। इससे आप भी सेफ रहेंगे और आपके पार्टनर भी सेफ रहेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट है मोनोपॉज। क्या आपको मोनोपॉज के बारे में पता है? अगर नहीं तो चलिए हम बताते हैं। 45 की एज के बाद महिलाओं को मोनोपॉज होता है, जिसमें महिलाओं का अंडाशय अंडे बनाना बंद कर देता है, जिससे जिसके कारण महिलाओं को पीरियड आने बंद हो जाते हैं। इस दौरान बाल झड़ने लगते हैं और योनि यानी प्राइवेट पार्ट में रूखापन आ जाता है। ये ज़रूरी नहीं है कि पैंतालीस पैंतालीस की यानी फोर्टी फाइव की एज के बाद से ही पीरियड आना बंद हो, टाइम आगे पीछे भी हो सकता है। तो अगर आप मोनोपॉज के बारे में सुने तो आपको अच्छी जानकारी हो गई मोनोपॉज के बारे में। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्या लड़कों को भी पीरियड आते हैं? चलिए इस पे बात करते हैं। ये ये सवाल हर किसी के दिमाग में ज़रूर आता होगा। तो आप जान लें, पुरुषों के अंडाशय ना होने के की वजह से उन्हें पीरियड नहीं आते, लेकिन किशोरावस्था यानी यंग एज के दौरान लड़कों में भी बदलाव होते हैं, जैसे कि आवाज़ में बदलाव होने होना, प्राइवेट पार्ट पर बाल आना और कई बार स्वप्न दोष हो दोष होते हैं। स्वप्न दोष में पुरुष को सोते समय सेक्सुअल ख्याल आते हैं, जिससे इससे इसके कारण सोते समय ही पुरुष का सीमेन निकल जाता है। यही सीमेन अंडाशय में जाकर भ्रूण बनाता है। सीमन निकलने पर पुरुष के चेहरे पर पिंपल और ऑयली स्किन हो सकती है, ये कॉमन है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आ, बहुत सारी लड़कियों महिलाओं के दिमाग में एक ख्याल आता होगा, क्या महीने में दो बार पीरियड हो सकते हैं? इसी पर बात करेंगे। ये पॉसिबल है कि महीने में दो बार पीरियड हो। कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपके पीरियड कम दिनों तक आ, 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 कम दिनों तक रहे हैं या पहले महीने के मुकाबले ज़्यादा दिन रहे हैं। ऐसा कई महिलाओं के साथ होता है। इसमें चिंता की कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा चिंता हो रही है तो आप डॉक्टर से इस बारे में सलाह ले सकती हैं। अब आपको बताते हैं सात पीरियड कितने दिन आते हैं और सात दिन से अधिक पीरियड होने पर क्या करना चाहिए। पीरियड आते हैं सात दिन, इससे कम या ज़्यादा कम हो सकते हैं लेकिन ज़्यादा नहीं होता। और अगर किसी महिला के साथ ऐसा हो रहा है, और कई बार कुछ महिलाओं के साथ ऐसा हो सकता है कि पीरियड में ब्लीडिंग सात दिन से ज़्यादा हो, और ऐसा भी हो सकता है कि शुरू में ब्लीडिंग ज़्यादा हो और आपको हर समय पैड बदलने की ज़रूरत पड़ जाए। शुरू में ब्लीडिंग ज़्यादा होती है और दिन में और दिन बीत बीतते के बीतने के साथ कम होने लगता है। अगर आपको कोई चिंता या डाउट हो तो आप डॉक्टर से इस बारे में सलाह ले सकते हैं या फिर जिस पर आपको भरोसा हो उससे आप इस बारे में बात करें। नेक्स्ट आपको बताते हैं पीएमएस क्या है। बहुत से लोगों ने तो इसका नाम भी नहीं सुना होगा, लेकिन आप इस बारे में जानकारी ले लें, हम आपको दे रहे हैं, बता रहे हैं। पीएमएस पीरियड शुरू होने से लगभग एक हफ्ता या कुछ दिन पहले मासिक, मानसिक और शारीरिक शारीरिक बेचैनी होती है, उसे पीएमएस कहते हैं। ये पीरियड का ही एक हिस्सा है जिसमें औरत को अलग-अलग मूड स्विंग्स होते हैं। कई बार नॉर्मल चीज़ देख नॉर्मल चीज़ों को देखकर रोना या गुस्सा आ सकता है, ये पीएमएस होता है। बहुत ही सीरियस और बहुत ही डीप क्वेश्चन है। पहली बार पीरियड आने पर किससे बात करनी चाहिए? बहुत सी लड़कियां बात ही नहीं कर पाती, बहुत ज़्यादा शर्माती हैं। तो चलिए हम बताते हैं। पहली बार पीरियड आने पर आप अपनी माँ से बात करें, और अगर माँ से बात कर, करने में शर्म आ रही हो तो आप अपनी दोस्त या घर में का कोई मेंबर जिससे आप अपनी बात खुल कर बता सकें उससे शेयर करें, या फिर जिस पर आपको भरोसा हो कि हाँ वो आपको सही सलाह देगा, आप उससे बात करें। आई होप कि पीरियड में होने वाले सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करें, और अगर पर्सनली कोई सवाल पूछना हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.